पाँच एतिहासिक अनाउंस्मेंट किये हैं सबसे पहला और शायद सबसे ज़रूरी हिंदुस्तान की हर गरीब महिला को चाहिए वो मजदूरी करे, खेती करे, छोटा जॉब करे, हर गरीब महिला को सीधे बैंक अकाउंट में हिंदुस्तान की सरकार साल के एक लाख रुपए देगी, कल मैं एक आदिवासी महिला के घर के सामने रुका, बातचीत की उनका बेटा पुलीस में भरती होने की कोशिश कर रहा है, उसका पेपर लीक होगा, पेपर के दिन उसको पता लगेगा, कि किसी अमीर बच्चे ने पेपर खरीद लिया और उसकी मेहनत बेकार गई, उसकी मा महीने के 10,000 रुपए कमाती है, 25,000 रुपए का बिजली का बिल था, पानी का बिल है, 5-6 घर में वो कपड़े दोने का काम करती है, यूपए, हमारी सरकार आएगी, इंडिया की सरकार आएगी, उसी महिला की आमदनी दुगनी हो जाएगी, एक लाख रुपए उसके बैंक अकाउंट में हर साल, और वैसे ही हिंदुस्तान में करोणों महिलाओं के साथ, करोणों महिलाओं के बैंक अकाउंट में, साल का एक लाख रुपए आएगा, क्रांतिकारी कदम है यह, अगर नरेंद्र मोदी जी अरब पतियों को, अरब पतियों को 16 लाख करोड रुपए दे सकते हैं, तो हम करोणों महिलाओं को 1 लाख रुपए दे सकते हैं, दूसरा इतिहासिक काम, सरकारी वेकंसीज में, सरकारी जॉब्स में, महिलाओं को 50 परसेंट आरक्षे, हर सरकारी ओफिस में, कुछी सालों में, आपको 50 परसेंट महिलाओं दिखेंगे, तो हम आपके लिए दरवाजा खोलने का काम कर रहे हैं, आर्थिक अन्याए हो रहा है, आपके साथ हो रहा है, महिंगाई बढ़ रही है, गैस सिलिंडर के दाम बढ़ रहे हैं, पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, हम आपके बैंक अकाउंट में एक लाख रुपे डालेंगे, सरकार में आपकी जगे नहीं बनती, हम 50 परसेंट रेजर्वेशन देखके आपको अंदर दर्वाजा खोल के डालेंगे, आशा, आंगनवाडी और मिड़े मील में जो काम करती हैं, सेंट्रल गवर्मन्ट का जो भाग है, जो शेर है, उसको हम दुगना कर देंगे, हर पंचायत में एक अधिकार मेत्री को हम अपॉइंट करेंगे, वो महिलाओं को उनके अधिकारों के बारे में समझाएंगी, और उनके अधिकारों के लिए उनके साथ मिलकर लड़ेंगी, और आकरी काम, सावित्री फूले जी की जन्म भूमी है, तो उनके याद में हम हर डिस्ट्रिक्ट में महिलाओं के लिए हॉस्टेल खोलेंगे, जो महिलाओं काम करती है, जॉब करती है, उनके लिए हॉस्टेल खोलेंगे, उनको वहाँ पे सिक्यूरिटी मिलेगी, अच्छा भोजन मिलेगा, तो हर डिस्ट्रिक्ट में हमें एक सावित्री फूले महिला हॉस्टेल खोलने जा रहे हैं,